हेलो नमस्ते, welcome और welcome back to the educational channel of botany Adda में आप सभी का स्वागत है। गाइस आज मैं आपको bsc 3rd year botany का जो माइनर इलेक्टिव का आपका पेपर है enthnobotany, इसके जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाली हूँ, तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। सबसे पहली बात, यदि आपने माइनर इलेक्टिव जो आपका पेपर है इसका syllabus यदि चेक नहीं किया हो तो syllabus जरूर चेक कर लीजिएगा, क्योंकि यदि आपका syllabus मैच होता है तभी आप इन सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे, अदरवाइज बिल्कुल भी नहीं करेंगे। ठीक है, तो इसका जो syllabus है वो ऊपर आपको आई बटन में शो हो रहा है और साथ ही साथ मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दी है। सो syllabus सबसे पहले जाकर आप चेक कर लीजिएगा। तो आने वाले 2024-25 में जब आपके एग्जाम होंगे तो उनके लिए मैं आपको जो है वो ऑथेंटिक और न्यू इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने वाली हूँ। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। bsc 3rd year में botany के अंतर्गत जो आपका minor elective paper है इसका नाम है enthnobotany और इसको हिंदी में कहा जाता है लोक वनस्पति की। ठीक है, हिंदी में कहा जाता है लोक वनस्पति की और इंग्लिश में कहा जाता है enthnobotany, जो कि आपका माइनर इलेक्टिव का पेपर है। इस बार आपका न्यू ऐड किया गया है। सो, इसके अंतर्गत आपकी जो है वो पांच यूनिट्स दी गई हैं। एक एक करके हम जो है वो पांचों ही यूनिट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं। जितने भी क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगी सभी को आपको अच्छे से कर लेने हैं, क्योंकि ये सारे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। प्रत्येक यूनिट से मैं आपको पाँच से छः क्वेश्चन देने वाली हूँ मिनिमम। ठीक है, तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो आपकी यूनिट है इसके अंतर्गत पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका enthnobotany से रिलेटेड। जैसा कि आप सभी जानते हैं इसका पेपर का ही नाम है enthnobotany यानी लोक वनस्पति की। तो क्वेश्चन बनता है यहाँ से आपका enthnobotany क्या है या लोक वनस्पति क्या है, enthnobotany के प्रमुख उपविभाग एवं इसकी शाखाओं का वर्णन कीजिए। Very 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 important question है आपका enthnobotany. ठीक है, देन इसके बाद सेकंड क्वेश्चन है आपका लोक वनस्पति की के बारे में समझाइए एवं इसके पादप मानव अंतर संबंधों और इसके स्कोप का वर्णन कीजिए। तो इसके जो स्कोप है इनको विषय क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता है। तो यदि इसके विषय क्षेत्र आ जाए तो आप कंफ्यूज मत हो जाइएगा, स्कोप को ही विषय क्षेत्र कहते हैं और विषय क्षेत्र को ही स्कोप कहा जाता है। ठीक है, तो लोक वनस्पति की क्या होती है, इसके जो विषय क्षेत्र, इसके जो स्कोप है इनको देख लेना है। साथ ही साथ जो पादप और मानव में अंतर संबंध इंटर रिलेशनशिप होते हैं इनको भी आपको देख लेना है। ठीक है, इसके बाद आते हैं आपका थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन दिया गया है भारत में पाई जाने वाली आदिवासी समुदाय द्वारा किए जाने वाले प्रमुख लोक नृत्यों का वर्णन कीजिए। One of the most important question.
जो आपके आदिवासी समुदाय पाए जाते हैं उनके जो प्रमुख लोक नृत्य होते हैं उनका वर्णन आपको करना है। पांच लोक नृत्य कर लीजिएगा, मोर देन सफिशियंट होंगे। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर फोर्थ, भारत में पाई जाने वाली लोकप्रिय स्वदेशी जनजातियां एवं उनके संस्कृतियों का वर्णन कीजिए। ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और दोनों में से एक क्वेश्चन आपका पाँच नंबर का बनेगा इस बार। ठीक है, कवर कर लीजिएगा। देन इसके बाद लास्ट और फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है आपका, भारतीय जनजातियों के समक्ष आने वाली चुनौतियों एवं इनके विकास की दिशा में सरकार द्वारा किए जा रहे प्रयासों का वर्णन कीजिए। ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, तो यहाँ से आपका पाँच नंबर का एक क्वेश्चन बनेगा। ये पांच क्वेश्चन आप कवर कर लीजिएगा, आपकी जो है वो यूनिट फर्स्ट कवर हो जाएगी। इसके अलावा मैंने आपको botany का फर्स्ट सेकंड जो पेपर दिया हुआ है इसके भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ऑलरेडी चैनल पर अपलोड कर दिए। केमिस्ट्री का जो आपका minor elective का पेपर है इसके भी मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड कर दिए। साथ ही साथ जो आपका फाउंडेशन है इसके भी मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अपलोड कर दिए। सभी कुछ जाकर चेक कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। अब हम स्टार्ट करते हैं सेकंड यूनिट। तो जो आपकी सेकंड यूनिट है इसके अंतर्गत सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया गया है आपका, भारत में आदिवासियों द्वारा प्रयोग किए जाने वाले किन्हीं आठ पौधों के नाम, उनके विशिष्ट लक्षण एवं उनके औषधीय गुण तथा इनके यूजेस का आपको वर्णन करना है। बेसिकली क्या करना है आपको, आदिवासी जो होती है, आदिवासी जो समुदाय, आदिवासी जो जनजाति पाई जाती है, उनके द्वारा काफ़ी सारे पौधों का यूज़ किया जाता है। आपको जो है वो आठ ऐसे पौधे कर लेने हैं जिनका आदिवासी समुदाय यूज़ करता था। ठीक है, साथ ही साथ जब आप आठ पौधे के नाम करेंगे, उनका यूज़ करेंगे, तो उनके विशिष्ट लक्षण, उनके औषधीय गुण, उनके यूजेस सभी कुछ देख लेंगे। केवल और केवल आठ पौधे आप कर लीजिएगा। ऐसे आठ पौधे करना जो आदिवासी समुदाय के द्वारा यूज़ करते हों या किए जाते हों। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका आदिवासियों से ही रिलेटेड। पहला तो आपका आदिवासियों द्वारा प्रयोग करने वाले पौधे ही हैं, जिनमें से आठ पौधे आप अच्छी तरह से कवर कर लेंगे, इनके विशिष्ट लक्षण, इनके औषधीय गुण और सामान्य यूज भी कर लेंगे। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदिवासियों द्वारा नशीले पदार्थ, पेय पदार्थों के रूप में प्रयोग किए जाने वाले पौधों का वर्णन कीजिए। यानी जो आदिवासी समुदाय होता है वो नशीले पदार्थों के रूप में या पेय पदार्थों के रूप में कुछ पौधों का यूज़ करता है, उन पौधों का आपको वर्णन करना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदिवासियों द्वारा तेल के स्रोत के रूप में, रेजिन के रूप में जो यूज़ किए जाते हैं पौधे, उनका वर्णन आपको करना है। तो ये जो तीन क्वेश्चन मैंने आपको बताया, यहाँ से आपका एक क्वेश्चन बनेगा जो कि आपका लॉन्ग टाइप क्वेश्चन पूछा जाएगा। तीनों क्वेश्चन को अच्छी तरह से कवर कर लीजिएगा।
देन इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए या फिर एक्सप्लेन कीजिए। सबसे पहला है वन्य जीव संरक्षण में आदिवासियों की भूमिका एवं पर्यावरण संरक्षण में आदिवासियों की भूमिका, दोनों टॉपिक इंपॉर्टेंट है, दो नंबर का एक क्वेश्चन यहाँ से आपका बनेगा। दूसरा क्वेश्चन है वर्तमान समय में जो enthnobotany है, जो आपकी लोक वनस्पति की है, इसकी भूमिका या इसकी प्रासंगिकता आपको देख लेनी है, ठीक है। शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है ये आपका। देन इसके बाद थर्ड क्वेश्चन है आपका पौराणिक कथाओं में आभूषण के रूप में प्रयुक्त पौधे एवं पुष्पों का वर्णन कीजिए, ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है धार्मिक और सांस्कृतिक प्रथाओं में उपयोग किए जाने वाले पौधों का वर्णन कीजिए, जैसे कि तुलसी का पौधा हुआ, बरगद का पौधा हुआ, ये सारे आपके धार्मिक और सांस्कृतिक प्रथाओं में यूज किए जाते हैं। सो इस टाइप के पौधे भी आपको कवर कर लेने, ठीक है, यहाँ से भी आपका एक क्वेश्चन बनेगा। देन इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है आदिवासियों द्वारा यूज किए जाने वाले खाद्य पौधे जो होते हैं उनका वर्णन आपको करना है। तो जितने भी मैंने आपके पौधे बताए हैं सभी के चार से पाँच, चार से पाँच, चार से पाँच पौधे देख लीजिएगा, ठीक है। देन इसके बाद आता है आपका लास्ट क्वेश्चन जिसमें दिया गया है लोक वनस्पति की और पादपों के पौराणिक संबंधों की विवेचना कीजिए। साथ ही साथ जो पादप होते हैं इन पर आधारित जो पौराणिक लोक कथाएं होती हैं उनका वर्णन भी आपको कर लेना है, ठीक है। पैराग्राफ टाइप करिएगा इन सारे क्वेश्चन को, ठीक है। तो ये पांच क्वेश्चन बेसिकली आपको कवर करना है यूनिट सेकंड के अंतर्गत, जिसमें जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है आदिवासी समुदाय से रिलेटेड और उनके पौधों से रिलेटेड, यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा आपका और लॉन्ग टाइप क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन कवर कर लीजिएगा यूनिट सेकंड के अंतर्गत। देन इसके बाद आती है आपकी यूनिट थर्ड। सो जो यूनिट थर्ड है इसके अंतर्गत दिया गया है आपका पहला one of the most important question medico enthnobotany. Medico enthnobotany क्या होती है, इसके स्रोत आपको करना है, दो नंबर का क्वेश्चन है और इम्पॉर्टेंट है। यही क्वेश्चन आपका दूसरे टाइप से पूछा जाता है, आधुनिक चिकित्सा पद्धति में enthnobotany की भूमिका का वर्णन कीजिए, ठीक है। दोनों ही क्वेश्चन आपके सेम है या फिर कहा जाए तो एक ही है। इसके बाद next very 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 important question है आपका, कुछ मैं आपको पौधे बता रही हूँ जिनके आपको लक्षण, महत्व, सामान्य नाम, बॉटनिकल नाम आपको देख लेना है। सबसे पहला है नीम, दूसरा है पलाश, तीसरा है आपका ग्लोय, तुलसी, अमलतास, नील। ये जो सारे पौधे मैंने आपको बताए हैं इनके सबसे पहले आपको वनस्पतिक नाम याद कर लेना है, यानी बॉटनिकल नेम कर लेना है। इनका सामान्य नाम, इनका नॉर्मल नेम क्या होता है वो आपको देख लेना है। इनकी कुल देख लेना है, किस कुल से ये जो है वो आते हैं। इसके बाद इनके आपको जो है वो वनस्पतिक लक्षण देख लेना है। वनस्पतिक लक्षणों के बाद आपको इन सारे पौधों के महत्व यानी सिग्निफिकेंस कर लेना है, ठीक है, यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर बनेगा। सो इन सारे पौधों के ये जो मैंने स्पेसिफिक टाइप के कैरेक्टर्स बताए हैं ये सभी आपको कवर कर लेने हैं। ठीक है, इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि ये संक्षिप्त टिप्पणी लिखी है। सबसे पहला है वन प्रबंधन और दूसरा है लुप्त प्राय टैक्सा। ये भी आपके दोनों के दोनों क्वेश्चन दो नंबर के क्वेश्चन है, यहाँ से एक क्वेश्चन बनेगा आपका दो नंबर का। ठीक है, देन फोर्थ नंबर का क्वेश्चन है पादप आनुवांशिक संसाधनों के संरक्षण में जातीय समूह की भूमिका का वर्णन कीजिए। ये भी आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि पादप आनुवांशिक संसाधन में संरक्षण की जातीय समूह से रिलेटेड है। ठीक है, इसके बाद है फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन, और ये जो आपका फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है इसके अंतर्गत मैं आपको दो क्वेश्चन बताऊंगी, दोनों ही क्वेश्चन आपके पौधों से रिलेटेड है। ठीक है, और पौधों में जो उनका जो पौधे होते हैं उनका जो चिकित्सीय यूज़ होता है, जो मेडिकल फील्ड में यूज़ होता है, वो आपको देख लेना है। और यहाँ से हंड्रेड एंड टू हंड्रेड परसेंट आपका एक क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन है आपका टर्मिनेलिया अर्जुना तथा विथानिया सोमनीफेरा जो पौधे होते हैं इनका चिकित्सीय यूज, चिकित्सीय भूमिका का वर्णन आपको कर लेना है। ठीक है, दोनों ही आपका अलग अलग है, टर्मिनेलिया अर्जुना और विथानिया सोमनीफेरा दोनों ही आपके अलग अलग हैं। दूसरा क्वेश्चन है आपका राउवोल्फिया स्पॉन्टाइना तथा आर्टिमेशिया वल्गैरिस, ये दोनों पौधे आपके अलग अलग हैं। ठीक है, इसके अलावा जो आपके ग्लोरियोसा सुपरवा और बिकटेसा नेगुंडो, ये दोनों पौधे आपके अलग अलग हैं। तो मैंने आपको यहाँ से चार पौधे बताए। सबसे पहला टर्मिनेलिया अर्जुना, दूसरा मैंने आपको बताया विथानिया सोमनीफेरा, तीसरा मैंने आपको राउवोल्फिया बताया, चौथा मैंने आपको वल्गैरिस बताया, पांचवा मैंने आपको सुपरवा बताया, छठा मैंने आपको विकटेक्सा बताया। तो ये मैंने आपको छह पौधे बताए। इनके सबसे पहले आपको औषधीय गुण कर लेना है, इनके आपको महत्व कर लेना है, इनके आपको वनस्पतिक लक्षण कर लेना है। ये जो सारे पौधे मैंने आपको बताए हैं इन सभी के ये सारे कैरेक्टर्स कर लीजिएगा, एक ना एक क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाएगा। ठीक है, तो ये जो आपका पांचवा क्वेश्चन है यहाँ से एक क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाएगा, वेरी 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 इंपॉर्टेंट है। तो ये पांच क्वेश्चन आपको कवर करना है यूनिट थर्ड के अंतर्गत। ये सारे क्वेश्चन आप कर लेंगे तो आपकी यूनिट थर्ड कवर हो जाएगी। इसके बाद अब हम चलते हैं हमारी फोर्थ यूनिट की तरफ। तो जो फोर्थ यूनिट है इसमें सबसे पहला क्वेश्चन बनता है आपका बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड, यानी जैव विविधता से रिलेटेड। सबसे पहला क्वेश्चन है जैव विविधता प्रबंधन समितियां, इसको शॉर्ट में कहा जाता है बी एम सी एस। और ये जो बी एम सी एस है इसकी फुल फॉर्म आपको मुझे नीचे कमेंट करके बताना है। ठीक है, तो जैव विविधता प्रबंधन समितियां क्या होती हैं या बी एम सी एस क्या होता है इसको समझाइए। दो नंबर का क्वेश्चन है आपका।
ठीक है, देन इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है यूनिट फोर्थ के अंतर्गत जन जैव विविधता पंजी क्या होती है, इसको विस्तार से समझाइए। ये भी आपका दो नंबर का क्वेश्चन है, यानी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है। देन इसके बाद थर्ड नंबर का very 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 important question है आपका बायोपायरेसी क्या होती है, या बौद्धिक संपदा क्या होती है, या जैव संसाधन चोरी क्या होती है। तीनों के तीनों आपका एक ही है, नाम अलग अलग है, कंफ्यूज मत होइएगा। बायोपायरेसी आ जाए या जैविक संपदा आ जाए या जैव संसाधन चोरी आ जाए, तीनों का तीनों क्वेश्चन एक ही है। ठीक है, तीनों के तीनों क्या होते हैं, इसमें आपका बौद्धिक संपदा अधिकार पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, ये आपका अलग से क्वेश्चन बन सकता है। ठीक है, देन इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है पारंपरिक ज्ञान क्या होता है, इसकी सुरक्षा कैसे की जाती है, ये भी आपका शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है। देन इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है जैव विविधता विरासत स्थल क्या होते हैं, बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट्स क्या होती हैं, इस पर आपका संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, ये है आपका लॉन्ग टाइप क्वेश्चन पाँच नंबर का। तो ये पांच क्वेश्चन आपको यूनिट फोर्थ के अंतर्गत कवर करने हैं। बहुत ही छोटी सी यूनिट है और बहुत इजी यूनिट है आपके यूनिट फोर्थ, आसानी से आप नंबर ले सकते हैं ये पांच क्वेश्चन कवर करके। ये जो आपका अनसॉल्व है उसमें भी आपके पांचों ही क्वेश्चन दिए गए हैं यूनिट फोर्थ के अंतर्गत। बहुत छोटी सी यूनिट है आपकी यूनिट फोर्थ। ठीक है, अब हम चलते हैं हमारी लास्ट यूनिट की तरफ जो कि हमारी यूनिट फिफ्थ। और जो यूनिट फिफ्थ है इसमें आपके डिसीजेस यानी रोग ही रोग दिए गए हैं। सात से आठ क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगी, इनसे बाहर आपके रोग नहीं जाएंगे। ठीक है, सबसे पहला है आपका चर्म रोग यानी त्वचा से संबंधित रोग क्या होते हैं, इनके लक्षण आपको कर लेने हैं, इनमें उपयोग होने वाले पौधों का वर्णन आपको कर लेना है। ठीक है, जितने भी क्वेश्चन होंगे डिसीज और उन डिसीज में यूज होने वाले पौधे, बस यही आपको करना है सारे ही क्वेश्चन के अंतर्गत, सारी ही डिसीजेस के अंतर्गत। ठीक है, तो सबसे पहला आपको चर्म रोग यानी त्वचा से संबंधित रोग कर लेना है, इनके लक्षण क्या-क्या होते हैं और इस रोग में कौन सा पौधा यूज किया जाता है उपचार हेतु। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है पीलिया, मलेरिया, अस्थमा एवं पाइल्स, ये चार जो डिसीजेज होती हैं इनके सामान्य लक्षण आपको देखना है, इनके उपचार में यूज होने वाले पौधे का वर्णन आपको कर लेना है। ठीक है, चारों ही रोग अलग-अलग हैं, चारों के कैरेक्टर्स अलग-अलग हैं और चारों में अलग-अलग पौधे का उपयोग किया जाता है उपचार के लिए। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका गाठिया रोग, जिसको आर्थराइटिस कहा जाता है इंग्लिश में। ठीक है, इसके बाद है हृदय रोग, ये दोनों रोग इनका आपको सामान्य कैरेक्टर्स कर लेने हैं और इसमें उपयोग होने वाला उपचार के लिए पौधे का वर्णन देख लेना है। ठीक है, देन इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है आपका ल्यूकोडर्मा, इसको सफेद दाग के नाम से जाना जाता है। ल्यूकोडर्मा रोग क्या होता है, इसके जो है वो कैरेक्टर्स यानी सामान्य इसके कैरेक्टर्स आपको देख लेने, इसके बाद औषधि के रूप में प्रयोग होने वाले पौधे का आपको वर्णन कर लेना है ल्यूकोडर्मा रोग के अंतर्गत, ठीक है। देन इसके बाद लास्ट और फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है आपका, अमीबिक पेचिस एवं पेट के कीड़े के निकासन में उपयोग होने वाले पौधों के वानस्पतिक नाम एवं उनके औषधीय उपयोगों का वर्णन कीजिए। तो ये मैंने आपको पांच क्वेश्चन दिए, पांच तो नहीं सात से आठ क्वेश्चन हो जाएंगे, क्योंकि मैंने आपको सेकंड नंबर का जो क्वेश्चन है इसके अंतर्गत चार जो आपकी डिसीजेज है वो ऐड कर दी हैं, इसलिए ये सात से आठ डिसीजेज आप कर लीजिएगा, सात से आठ रोग आप कर लीजिएगा, इनसे हटके क्वेश्चन आपके एग्जाम में नहीं बनेगा, ठीक है, गारंटेड मैं आपसे बोल रही हूँ। तो जो आपकी यूनिट फिफ्थ है इसमें आपकी ओनली ऑन डिसीजेज दी गई है, रोग ही रोग दिए गए हैं, ये सारे रोग आपको कवर करने पड़ेंगे। दो रोग आपके जो है वो दो दो नंबर के क्वेश्चन के रूप में पूछे जाएंगे और एक रोग आपका जो है वो पाँच नंबर के क्वेश्चन के रूप में पूछा जाएगा, ठीक है। तो आशा करती हूँ वीडियो आपको क्लियर हुआ होगा। कोई भी डाउट हो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये डिसीजेज अब ये डिसीजेज यदि आपसे ना बने तो मुझे नीचे कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगी, बहुत ही ज़्यादा ईजी है, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सारे ही आपको वीडियो की, सारे ही आपको सब्जेक्ट के जो है वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो है वो चैनल पर मिल जाएंगे, डिस्क्रिप्शन में सभी की लिंक मिल जाएगी, देख लीजिएगा, ठीक है। Telegram पर आपको जो है वो पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे, चेक कर लीजिएगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching, keep on learning.